हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे meesho app पर आप कंप्लीट एक account kaise bana सकते हैं और उसके साथ ही साथ आप अपने एड्रेस को कैसे ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ये सभी डिटेल्स जानना है तो मेरे साथ बने रहिए और वीडियो को प्लीज़ एंड तक का देखते रहिएगा। तो दोस्तों, meesho app par account बनाने के लिए सबसे पहले तो आपको meesho app को अपनी फ़ोन पर इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। जैसे कि दोस्तों, meesho app का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप चाहे तो उस लिंक पर क्लिक करके आप डायरेक्ट प्ले स्टोर पर जाके इसको इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि दोस्तों, meesho app को मैं पहले से इंस्टॉल करके रखा हूँ तो मैं यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। तो जैसे आप इस ऐप को ओपन करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पर आपको मेल फीमेल सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर मैं मेल फीमेल सिलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा account, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा साइन अप, आपको इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पर दोस्तों आपका जो भी मोबाइल नंबर है उसी मोबाइल नंबर को आपको यहाँ पर डालना है और यहाँ पर आपको सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। इस ओटीपी को आपको यहाँ पर डालना है और यहाँ पर आपको वेरीफाई पर क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको एडिट प्रोफाइल पर क्लिक करना है। सबसे पहले यहाँ पर आप ऐड पिक्चर पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप एक फ़ोटो को सेट कर लेंगे, जो भी फ़ोटो को आप अपने प्रोफाइल पिक्चर में रखना चाहती हैं। उसके बाद में यहाँ पर अपना फुल नेम डाल देना है और यहाँ पर आपका जो मोबाइल नंबर है यहाँ पर ये ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेगा। यहाँ पर आपको एक ईमेल आईडी डालना है और यहाँ पर आपको जेंडर को सिलेक्ट करना है। फिर से यहाँ पर अपना जो भी लैंग्वेज है उसी लैंग्वेज को आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको ऑक्यूपेशन पर यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको ऑक्यूपेशन सिलेक्ट कर लेना है, क्या आप बिजनेस करती है या तो स्टूडेंट है या हाउस वाइफ है या टीचर है, यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर अपना जो भी अबाउट है उसी अबाउट को आपको यहाँ पर डालना है। यहाँ पर अगर आपका कोई बिजनेस है तो बिजनेस का नाम आप यहाँ पर डाल सकते हैं। यहाँ पर अपना एरिया पिन कोड डालना है, यहाँ पर अपना सिटी डालना है और यहाँ पर आपको स्टेट को सिलेक्ट करना है। आप जो भी स्टेट में है उसी स्टेट का नाम आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आप सेव पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा आधार इन्फो, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर अपना जो भी डेट ऑफ बर्थ है उसी को डालना होगा। तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक कैलेंडर ओपन हो जाएगा। इस कैलेंडर से आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है उसको सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आपको मैरिटल स्टेटस सिलेक्ट करना होगा। यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है कि आप मैरिड है या सिंगल है। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा नंबर ऑफ किड्स, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना होगा कि आपके कितने बच्चे हैं। उसके बाद में यहाँ पर आपको एजुकेशन डालना होगा। तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप सिलेक्ट करेंगे कि आपने कितना पढ़ाई किया है। यहाँ पर आपको मंथली इनकम सिलेक्ट करना होगा कि आप महीने में कितना रुपया कमा लेते हैं। उसके बाद में यहाँ पर आप सेव पर क्लिक करेंगे।
तो यहाँ पर दोस्तों meesho app पर आपका कंप्लीट एक अकाउंट बन चुका है। उसके बाद में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा meesho app का कस्टमर केयर नंबर। अगर आपका कोई भी दिक्कत आ रहा है अकाउंट बनाने में या तो कोई भी चीज़ करने में दिक्कत आ रहा है तो आप इस नंबर पर कॉल करके कोई भी जानकारी प्राप्त कर सकती है या तो कोई भी शिकायत दर्ज कर सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप अपनी बैंक डिटेल्स को ऐड करना चाहती है तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा माई बैंक डिटेल्स, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपका जो बैंक अकाउंट नंबर है इसी बैंक अकाउंट नंबर को यहाँ पर डालना है। फिर से इस बैंक अकाउंट नंबर को यहाँ पर आपको कंफर्म करना है। यहाँ पर आपके बैंक अकाउंट पर आपका जो भी नाम है उसी नाम को आपको यहाँ पर डालना है और यहाँ पर आपका जो बैंक का आईएफएससी कोड है उसी आईएफएससी कोड को आपको यहाँ पर डालना है। और यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिलेगा ऐड पासबुक और चेक फोटो, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपका जो बैंक पासबुक है उसी पासबुक का एक फ़ोटो आपको यहाँ पर अपलोड करना है और यहाँ पर आपको सबमिट पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपका जो बैंक अकाउंट है ये भी यहाँ पर ऐड हो जाएगा। तो दोस्तों इसी तरह आप बहुत ही आसानी से meesho app जो है इस पर एक कंप्लीट अकाउंट बना सकते हैं।